तो नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस यूट्यूब चैनल study capital पर। CUET PG 2024 की काउंसलिंग के फॉर्म सभी यूनिवर्सिटीज के, ऑलमोस्ट यूनिवर्सिटीज के भरे जा रहे हैं। इस बीच दिल्ली विश्वविद्यालय का भी काउंसलिंग फॉर्म भरा जा रहा है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का भी भरा जा रहा है, जेएनयू का भी भरा जा रहा है और भी तमाम यूनिवर्सिटीज के। आज के इस वीडियो में बात करूंगा दिल्ली विश्वविद्यालय के काउंसलिंग के रिजल्ट कब तक जारी हो जाएंगे, तो इस पर मैं डिटेल में चर्चा करूंगा, पूरे, पूरी बात आपको इस वीडियो में समझाऊंगा, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मेरी कंप्लीट बात को सुनिएगा। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले यदि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल study capital पर या फिर CUET PG study capital पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मोस्ट ट्रस्टेड चैनल है ये, जहां पर आपको सारी अपडेट समय पर और सही अपडेट, जरूरी अपडेट्स पहुंचाई जाती है। साथ में CUET PG की तैयारी कराने वाला number one platform study capital, तो हमारे साथ कनेक्टेड रहिएगा। हमारे ऐप का नाम भी है study capital, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा जिन्हें 2025 के लिए तैयारी करनी हो। बैचेस बहुत जल्द शुरू होने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल है CUET PG and UG study capital, इसको भी सब्सक्राइब करके रखिए। जो भी वीडियोज हम यूट्यूब पर देते हैं यहाँ लिंक दे देते हैं, ताकि अगर आप यूट्यूब पर नहीं सर्च कर पाए, भूल गया, तो कम से कम यहाँ पहुंच गया तो अपडेट मिल जाएगी। साथ में व्हाट्सएप का नंबर है 9336257345, तो यहाँ पर भी आप लोग मैसेज जरूर कर दें। अपना नाम, कोर्स का नाम, अगर काउंसलिंग के हेल्प चाहिए तो काउंसलिंग लिख दीजिए, अगले साल की तैयारी करनी है तो लिख दीजिए 2025 इस सब्जेक्ट की तैयारी करनी है। तो बात करते हैं DU PG counselling 2024 पर। सबसे पहले काउंसलिंग का जो रजिस्ट्रेशन चल रहा है उसकी लास्ट डेट क्या है, तो आप सभी को मैं बता दूं twenty fifth of May. Twenty fifth of May यानी 25 मई तक पहले तो अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए जिन्होंने नहीं कराया है अभी तक। उसके बाद जो करेक्शन विंडो आपका ओपन होगा, मैं आपको यहां पे दिखा देता हूं, ये ऑफिशियल बुलेटिन के माध्यम से दिखा रहा हूं। 27 मई से लेकर के 5 जून तक आपका करेक्शन विंडो चलेगा, यानी ट्वेंटी सेवेंथ मई से लेकर के पांच फिफ्थ ऑफ जून तक, ठीक है, फिफ्थ ऑफ जून तक क्या चलेगा, करेक्शन विंडो चलेगा। अगर 5 जून तक करेक्शन विंडो चलता है तो प्रीवियस रिकॉर्ड्स के अनुसार यानी 2023 में जिस तरीके से दिल्ली विश्वविद्यालय की काउंसलिंग चली थी उसमें क्या है कि विद इन वीक यानी करेक्शन समाप्त होने के विद इन वीक आपका रजिस्ट्रेशन क्या था, आपका सॉरी फर्स्ट अलॉटमेंट क्या था, यानी रिजल्ट आना क्या हो गया था, शुरू हो गया था। यानी अगर 5 जून को करेक्शन विंडो समाप्त हो जाता है तो आप मान के चलेंगे कि जून के दूसरे सप्ताह में, यानी दूसरे सप्ताह यानी 7 तारीख के बाद से 8 तारीख, 9 तारीख, 12 तारीख, 10 तारीख, इसी बीच में आपका पहला अलॉटमेंट यानी रिजल्ट काउंसलिंग का आना शुरू हो जाएगा। अब देखिए इसमें संभावना ये बन सकती है कि हो सकता है कि लास्ट डेट जो है रजिस्ट्रेशन का, इसको थोड़ा बहुत दिल्ली विश्वविद्यालय बढ़ा दे। अगर वहां पर डेट बढ़ाएगा तो हो सकता है यहां पर भी थोड़ी सी डेट बढ़ेगी, और अगर यहां पर डेट बढ़ेगी तो यहां पर भी थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाएगा, क्योंकि देखिए करेक्शन और रजिस्ट्रेशन समाप्त होने के बाद कम से कम 4 से 5 दिन का समय यूनिवर्सिटी लेगी अपना सारा डाटा डिपार्टमेंट्स को देने के लिए, क्योंकि डिपार्टमेंट्स के माध्यम से क्या होता है, अलॉटमेंट शुरू होता है। तो इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। लेकिन अभी आप एक्सपेक्टेड मान के चल सकते हैं कि सेकेंड वीक ऑफ जून में दिल्ली विश्वविद्यालय पीजी काउंसलिंग के रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे, पहला कट ऑफ आना शुरू हो जाएगा।
ठीक, पहला कट ऑफ आता है, फिर तीन से चार दिन के बाद दूसरा कट ऑफ, ऐसे ही कट ऑफ जो है आते जाते हैं। हम आपको अपडेट करेंगे, पहला कट ऑफ जैसे ही आएगा, किस सब्जेक्ट का कहां तक रहा, जो भी अपडेट्स आएंगे दिल्ली विश्वविद्यालय से वो सारी अपडेट्स और जो आपके लिए जरूरी होंगी वो सारी अपडेट्स हम अपने दोनों चैनल study capital और CUET PG study capital दोनों जगह पहुंचाते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा। अगला वीडियो मैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को लेकर के देने वाला हूं। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी और डीयू के कट ऑफ में इस बार कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। क्यों दे-, देखने को मिलेगा, उसका रीजन क्या है, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।